काला बाजारी पर केंद सरकार की सक्ति के बाद भी सरसो का तेल महंगाई की आग में खौल रहा है पिछले एक महीने में तेल के दाम प्रती लीटर 25 से 30 उर्पे से बढ़ गए हैं जिस कारण रसोई का बजट बिगड़ गया है राजिस्थान वे हर्याना से आग्रा की मंडियों में सरसो की आवग भी कम हो रही है जिस कारण सरसो के दाम लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं तेल के दाम बढ़ने लगे 13 अगस्त को सरसो के देल का दाम थोक में 152 से 155 रुपे प्रती लीटर था जो 13 सितंबर यानी सोमवार को 182 से 187 रुपे प्रती लीटर हो गया डिटेल बाजार में ये भाब 200 रुपे प्रती लीटर तक है आगरा में सरसो की दो बड़ी मंडी खेरागड में कागरॉल रोड वे किरावली मंडी हैं इन मंडियों में सोमवार को सरसो 9,900 रुपे प्रती क्विंडर तक भी की कागरॉल मंडी के सचीव के अनुसार सोमवार को मात्र 5 टन सरसो की आवक हुई थी जो अगस्त में समाने प्रती दिन 10 से 17 टन रोज रही है कमोवेश यही हाल किरावली मंडी का भी है सरसो के तेल उतपादन में आगरा देश में अगरणी है आगरा में 66,000 हेक्टेर में सरसो का उतपादन होता है पर मांग अधिक होने के कारण यहां की प्रभुक मंडी खेरागड वे किरावली मंडी में हरियाना वे राजिस्तान से बड़ी मातर में सरसो की आवक होती है रोज करीब 500 टन सरसो का तेल उतपादन करने वाली आगरा ओऑल मेल, भीपी ओऑल मेल, शार्दा ओऑल मेल वे महेश ओऑल मेल सीदे हरियाना वे राजिस्टान मंडी से सरसो करए करते हैं जनपद में 6 और ओयल मिल के अलावा 200 से अधिक एक्सपेलर हैं जिनके द्वारा रोज करीब 100 तन तेल का उत्पादन किया जाता है खेरागड मंडी वे किरावली मंडी में रोज करीब 2000 कुईंडल सरसु की आवक होती है इस कारुबार से जुड़े लोगों के अनुसार तो खेरागड मंडी वे किरावली मंडी के आसपास ही बड़ी मातर में सरसु की जमाखोरी की गई है ये खेल इन दोनों स्थानों के साथ सार जिली में एक दरजन स्थानों पर और चल रहा है ऐसे ही खेल सरसु के तेल में भी है सरसो खड़ी दने का करे केंदर नहीं है किरावली में सरसु की लैब में जाँच होती है तेल के आधार पर उस सरसु के दाम निर्धारित होते हैं कारोबारियों के अनुसार मंडियों में सरसो 9,900 से लेकर 10,000 रुपे प्रती कुंडल के हिसाब से बिक रही है इस पर 6 प्रतीशत GST और 1 प्रतीशत मंडी शुल्क अलग से लगता है अगर एक कुंडल सरसु की फसल का तेल निकाला जाए तो 33 किलो तेल निकलता है दो किलो खल जल जाती है ऐसे में 65 किलो खल बचती है थोक के रेट में 182 रुपे किलो तेल बिक रहा है इस हिसाब से 33 किलो तेल की कीमत 6,006 रुपे बनती है वही 65 किलो खल 30 रुपे किलो के हिसाब से 1950 रुपे का बिक रहा है तेराई 250 उर्पे क्विंटल है जब कि लोडिंग अनलोडिंग में 5 उर्पे किलो का चार्ज लग जाता है ट्रांस्पोर्ट का खर्च अलग से है यही वज़ा है कि बजार में सरसों का तेल महंगा भिक रहा है वीरूर पोर्ट, मार्केट टाइम्स टीवी